Hello student, this is Anupam Gambhir. You are watching Anupam English classes. Student, आज के इस वीडियो लेक्चर में class 12th English flamingo book poem 3 keeping quiet, जिसके पोएट पैब्लो नेरुडा हैं, इसके हम क्वेश्चन आंसर कवर करेंगे। सो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। What will counting up to 12 and keeping still help us achieve? Poet के 12 तक काउंट करने से और कीपिंग स्टिल यानी कि शांत, हमारे शांत रहने से किस चीज़ की प्राप्ति होगी? तो स्टूडेंट, इस पोम में पोएट कहते हैं कि मैं 12 तक काउंट करूंगा और उसके बाद तुम कुछ पल के लिए सब लोग शांत हो जाना, जिससे कि हम अपने लाइफ में जितनी भी हमारी डिफ़िकल्टीज़ हैं लाइफ की, या किसी को हम हर्ट कर रहे हैं अपने काम से, उसको हम फील कर पाएँ और समझ सके कि हम कुछ गलत तो नहीं कर रहे अपने जीवन में। तो इसीलिए पोएट कहते हैं कि मैं 12 तक काउंट करूंगा और उसके बाद तुम सब शांत हो जाना, कोई अपनी लैंग्वेज का इस्तेमाल नहीं करेगा, सब बिल्कुल स्टॉप हो जाएंगे अपने सारे काम छोड़कर, हम अपने जीवन को थोड़ा सा रेस्ट देकर समझ पाएंगे। सो आंसर स्टार्ट करते हैं। By counting up to 12 and keeping still we will have time for introspection. Poet कहते हैं कि जब मैं 12 तक काउंट करूंगा और तुम सब शांत हो जाओगे तो तुम अपने फ्री टाइम में अपनी लाइफ के इंट्रोस्पेक्शन, अपनी लाइफ को इंट्रोस्पेक्शन कर पाओगे, समझ पाओगे। We will get some rest from the hurries and worries of life. तो हमारे जीवन में जितनी भी हम जल्दीबाजी में काम करते रहते हैं कि हमारी डेथ ना हो जाए, उससे पहले हम ये भी कर लें वो भी कर लें, सब चीज़ की प्राप्ति करना चाहते हैं हम अपने जीवन में, तो जितनी भी कोई या फिर डिफ़िकल्टीज हैं हमारे लाइफ में, जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं, तो उससे हम थोड़ी सी देर के लिए बच जाएंगे, तो कुछ पल के लिए हम रेस्ट लेकर अपने जीवन को समझ पाएंगे। Next question, do you think the poet advocates total inactivity and death? तो क्या तुम सोचते हो कि ये जो पोएट हैं वो हमें कहते हैं कि पूरी एक्टिविटीज़ को रोक दो, अपने काम सब बंद कर दो, तो ये लाइक ए डेथ की तरह कहना चाहते हैं कि डेथ की तरह बिल्कुल स्टॉप हो जाना चाहिए हमें? तो no, the poet doesn't advocate total inactivity and death. तो पोएट का ये मतलब नहीं है कि हम डेथ की तरह साइलेंट हो जाए। He wants all the people to just stop for a while
In order to analyse their activities and their consequences.
Poet चाहते हैं कि सभी लोग कुछ पल के लिए स्टॉप हो जाएं, सारे अपने काम बंद करके एनालाइज करें अपनी एक्टिविटीज़ को कि वे क्या काम कर रहे हैं, जितने उनके द्वारा काम हो रहे हैं उनको क्या करें, उनको एनालाइज करें, समझें कि कुछ गलत तो नहीं हो रहा। He wants human being not to support war and damage to the environment. वे चाहते हैं कि जितने भी ये ह्यूमन बीइंग्स हैं वो वॉर को बिल्कुल सपोर्ट ना करें, मतलब बंद कर दें और अपने एनवायरनमेंट को डैमेज होने से बचाएं।
Now next question, what is the sadness that the poet refers to in the poem? जो पोम में सैडनेस वर्ड आया है इससे क्या रेफर करते हैं हमारे poet? The sadness that the poet refer to in the poem is man's own unconscious action and overthinking. Sadness से तात्पर्य हमारे पोएट का क्या है कि जो व्यक्ति के द्वारा जितने भी बिना सोचे समझे किए गए एक्शन है, काम है, या उनकी ओवर थिंकिंग है, फालतू की सोच है, उससे सैडनेस का मतलब है। Next, man has no time to understand himself and he is always threatened by death. तो हमारे पोएट कहते हैं कि जो व्यक्ति है उनके पास कोई टाइम नहीं है, ह्यूमन बींग्स के पास अपने आप को समझने का कोई टाइम नहीं है, और वो जो हमेशा किससे डरता रहता है, डेथ के डर से हमेशा डरता रहता है कि मैं डेथ ना हो जाए, डेथ होने से पहले मैं अपने सारे काम कर लूँ, प्रॉपर्टी इकट्ठी कर लूँ, कुछ भी वो चाहता है कि जो मैं डेथ से पहले कर लूँ, यानी कि वो डेथ के डर से डरता रहता है। That is why he often remain sad. इसी कारण जो हमारे ह्यूमन बींग्स हैं, हम लोग हैं, वो हमेशा सैड रहते हैं। We are all a part of the mad race for power and money. हम ये बेफालतू की जो दौड़ है, मैड रेस है, किसकी मैड रेस है? पावर, कोई भी शक्ति को पाने की, हम कुछ भी पाना चाहते हैं, अचीव करना चाहते हैं, या पैसा, पावर की, ये सब हम मैड रेस के पीछे हम भागते रहते हैं। If we look within our self, अगर वो रुकेगा और कुछ पल के लिए अपने आप को सोचेगा, समझेगा, this sadness might be broken, तब ये जो सैडनेस है उसकी हमेशा के लिए टूट जाएगी या खत्म हो जाएगी। Now last question is, what symbol from nature does the poet invoke to say that there can be life under apparent stillness? जो हमारे पोएट पैब्लो नेरूडा हैं, किस तरफ इन्वोक यानी कि इशारा करते हुए हमसे कहते हैं कि अगर स्टिलनेस होगी यानी कि कुछ पल के लिए शांत हो गया, तो इसका इशारा किस ओर करते हैं हमारे poet? The poet says that seeming stillness is not the sign of the death. Poet कहते हैं कि जो शांत होने के लिए मैं कुछ पल के लिए रुकने के लिए कह रहा हूँ, तो वो डेथ का साइन नहीं है। It is a time to prepare for a renewed interest in the activities of life.
कहना चाहते हैं कि ये शांति तो केवल हम जो लाइफ में एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, अपने जो भी हम काम कर रहे हैं, कुछ पल के लिए उनको रोक कर उन एक्टिविटीज़ को हम रिन्यू करें, समझें और उसको ढंग से अप्लाई करें। He gives an example from nature. अब वो नेचर का एक एग्जाम्पल लेते हुए कहते हैं कि in winter everything goes to sleep. कि विंटर में क्या होता है, सब कुछ शांत हो जाता है। क्यों? क्योंकि एनिमल्स भी अपने घरों को चले जाते हैं और बर्ड्स भी कम चिर्पिंग करती हैं, तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि विंटर में सब कुछ सो जाती है, नेचर भी हमारी क्या हो जाती है, स्लीप हो जाती है। But in spring
everything. और फिर क्या होता है, नेचर भी थोड़ा सा ब्रेक लेती है स्प्रिंग सीजन में। The plants and grass and the streams become active and alive again. Spring season में थोड़ा सा ब्रेक लेने के बाद जब समर आता है तो सब कुछ एक्टिव हो जाता है, प्लांट है या ग्रास है, सब कुछ फिर से वैसे ही काम करने लगते हैं। इसी के साथ स्टूडेंट ये वीडियो लेक्चर कंप्लीट करते हैं। नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में इसी पोम के MCQs के साथ आपसे मिलते हैं। Please subscribe my channel for more videos. Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय।